OnePlus 8T का OxygenOS के नाम पे धोखा वाला अपडेट आ चुका है। मतलब ये भाई सिर्फ और सिर्फ नाम का OxygenOS है, बट एक्चुअली में पूरा का पूरा कलर ओएस बन चुका है और इसका लेटेस्ट अपडेट भाई हमारे तरफ से प्रोवाइड किया गया है, जिसमें काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव की गई है, बट स्टिल कुछ कुछ कमियाँ देखने को मिलती है, जो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ करने वाला हूँ शेयर। इसलिए पूरा लास्ट तक जरूर वॉच करना अगर आप OxygenOS के नाम पे धोखा वाला एप्लीकेशन यानी सॉफ्टवेयर अपने फ़ोन के अंदर डालना चाहते हो तो। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और मेरे सेकंड चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब और इसे भी, ताकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग अपडेट आपको रेगुलर है जो मिल सके। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे सेटिंग के अंदर, जहाँ पे अबाउट फ़ोन में दिखाई देगा आपको, यानी अबाउट डिवाइस के अंदर OxygenOS, जहाँ पे ऑफिशियल अपडेटेड वर्जन दिखाई देता है जिसका ये पोर्ट किया गया है। और अपडेटेड सॉफ्टवेयर की बात करें ना तो ये है हमारा ए डॉट जीरो वन जो कि OxygenOS का। और यहाँ पे गलती से भी आपको ओटी अपडेट नजर आता है तो करना मत, अदरवाइज आपका फ़ोन ख़राब हो सकता है। अनदर यहाँ पे आपको दिखाई देता है OnePlus 8T, क्योंकि ये उसी के डिवाइस से पोर्ट किया गया है। बाकी ऑल स्पेक्स डिटेल वगैरह आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, जो कि हमारे OnePlus 8T का ही होगा, तो भाई उसे इग्नोर करना। एंड्रॉयड 13 देखने को मिलेगा, अक्टूबर 5 का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है। बैक आने के बाद पूरा का पूरा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वही कलर ओएस जो कि मैंने पिछले टाइम आपको प्रोवाइड किया था, या कह लो OxygenOS, ठीक है। यहाँ पे आपको एडिशनल के अंदर मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट मिल जाता है, क्योंकि इंडिया वाले जो ओएस है ना कलर ओएस, उसी को ही पोर्ट किया गया है, तो यहाँ पे सारे लैंग्वेज वगैरह सपोर्ट आपको यहाँ पे मिलेंगे। साथ साथ जेस्चर्स, क्विक बॉल, यहाँ पे 100 पावर मेनू, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह बाकी अदर ऑप्शन मिलते हैं। स्पेशल फीचर्स के अंदर split, flexible window, quick return, smart side bar, quick speed, simple mode और वर्क फॉर बैलेंस। ये जो है ना OnePlus का बहुत पुराना फीचर्स है जो कि यहाँ पे है, बाकी सारे आपको कलर ओएस वाले ही देखने को मिलते हैं। इसका जो साइड बार है ये पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, जहाँ पे आपको पूरा पूरा ऐप ड्रॉअर भी एक्सेस करने का ऑप्शन मिलता है, यानी आप कहीं पे भी हो ऐप ड्रॉअर को यहाँ से एक्सेस कर सकते हो और बाकी शॉर्टकट यहाँ पे आप क्रिएट कर ही सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है लोकेशन, प्राइवेसी और बाकी यहाँ पे सिक्योरिटी, जहाँ पे स्टिल आपका फेस अनलॉक काम नहीं करता है। साथ साथ ऐप्स लॉक, ऐप्स हाइड और फेस अनलॉक वगैरह आपकी वर्किंग नहीं रहेंगे, जैसा कि पिछले टाइम भी था, और ये फिक्स होने वाले नहीं है। तो उम्मीद लगा के मत रखना कि भाई ये क्या पता हमें फिक्स देखने को मिले, ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे जब भी आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे डालोगे ना पासवर्ड वगैरह, तो फर्स्ट टाइम आपको पिन ही डालना है, उसके बाद आप सेकेंड टाइम पैटर्न वगैरह पे स्विच कर जाना। अगर आप डायरेक्टली जो पिन के अलावा पैटर्न डालते हो तो काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे पिन ही आपका फर्स्ट टाइम वर्किंग रहता है, उसके बाद आप चेंज कर सकते हो और आपका फिंगरप्रिंट भी अच्छे से काम करेगा। ऐप्स के अंदर आपका जो क्लोन ऐप है ये काम करता है, जहाँ पे कुछ कुछ ऐप्स ये खुद रिकमेंडेड करता है जिसको आप क्लोन कर पाओगे, बाकी सभी को क्लोन नहीं कर सकते। अनदर यहाँ पे रिकवर का, स्पेशल का, ऑटो लॉन्च वगैरह का ऑप्शन आपको मिलेगा। नोटिफिकेशन के अंदर वही आपको सेम चीज़ें देखने को मिल जाती है, जिसमें कुछ भी चेंज आपको यहाँ पे नज़र नहीं आता, पहले जैसा ही है। साउंड के प्रोफाइल में यहाँ पे डॉल्बी का जो साउंड्स का ड्राइवर वगैरह है थोड़ा सा अपडेट किया गया है।
बाकी आप अलग से और भी मोड वगैरह करना चाहते हो तो डाल सकते हो रूट करने के बाद। ब्राइटनेस के अंदर वही आपको डार्क मोड वगैरह मिल जाता है और ऑटो ब्राइटनेस वगैरह जो कि अच्छे से काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता। Home screen and lock screen में आपको यहाँ पे एनिमेशन कंट्रोल जो कि फास्ट और मीडियम ही नज़र आता है, जो कि सिस्टम लॉन्चर जैसा ही है। यहाँ पे सेल्फ या नोटिफिकेशन ड्रॉर वगैरह, बैकअप और यहाँ पे रिसेंट में जो आपके फ्री मेमोरी है वो शो रखने हैं या नहीं देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो एट जी बी में से टू जी बी ही फ्री दिखाई दे रहा है। तो भाई ये पोर्ट की गलती नहीं है, मैं हर बार कहता हूँ कलर ओएस कुछ इसी तरीके से काम करता है, कितना भी रैम दे दो ना हमेशा दो तीन एक दो एक तीन ऐसी ही फ्री दिखाई देगा। बाकी पता नहीं कौन से पेट में घुसा लेता है, पता नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देती है। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर यहाँ पे ऑलवेज ऑन को रखा गया है, जबकि POCO F4 का सेम कलर ओएस का अपडेट आया है, उसमें ऑलवेज ऑन यानी ए ओ डी का हटा दिया गया है, क्योंकि ये भी स्टिल यहाँ पे भी बगी और वहाँ पे भी बगी था, क्योंकि यहाँ पे काम तो करता है बट इसका ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा वीक रहता है, जो कि आपको ठीक से दिखेगा भी नहीं, कैमरे में तो नज़र ही नहीं आ रहा होगा, जबकि मुझे हल्का सा दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो ये ना के बराबर ही है, तो इसे आप ऑफ ही रखना। बाकी बिटमोजी और कैनवास वगैरह ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। और बैक आने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दिया ही होगा जो कि ओमोजी का है, ये भी आपको वर्किंग रहने वाला है। बाकी यहाँ पे OnePlus के कुछ वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, सिर्फ यहाँ पे OnePlus का वॉलपेपर ही आपको दिखाई देता है, बाकी पूरा सिस्टम तो कलर ओएस का ही हो चुका है। बाकी यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फॉन्ट्स आपको मिल जाते हैं, जहाँ पे OnePlus सेंस मोर वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। आइकन कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है, कलर का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, मोनेट इंजन, एज लाइटिंग वगैरह, और यहाँ पे क्विक का भी सेटिंग आपको मिलता है। तो ये सारी चीज़ आपकी रहेगी जो कि काम कर रही है। और साथ साथ यहाँ पे कलर ओएस का डायलर मिलता है, यानी कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाला, उसी का मैसेजिंग वगैरह है। और यहाँ पे भाई OnePlus वाला कैमरा तो दिया गया है, जो कि अब कलर ओएस जैसा पूरा लुक आ चुका है, बट ये काम नहीं करता है, क्रैश हो जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो यहाँ पे आप अपना जी कैम डाल के यूज कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे चेक कर रखा है, अच्छे से काम कर रहा है। या फिर अभी फिलहाल ANX और लाइका कैमरा का पोर्ट वर्जन आ चुका है, मोडेड वर्जन आ चुका है, जो कि हमारे इस कलर ओएस पे अच्छे से काम करता है, जो कि मैंने कुछ टाइम पहले आपको वीडियो दिया था, आई बटन में मिल जाएगा। अभी जस्ट मैंने यहाँ पे डिफॉल्ट कैमरा ओपन किया था, इसलिए मेन कैमरा भी काम नहीं कर रहा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा ना कि जो डिफॉल्ट कैमरा है यहाँ पे दिया गया जो कि ठीक से काम नहीं करता, इसे आप डिसेबल ही कर दो, क्योंकि जब भी आप इसे ऑन करके यूज करोगे ना तो ये तो काम करेगा नहीं और बाकी दूसरे कैमरे के ऊपर भी ये इफेक्ट डाल देगा, जिसकी वजह से आपको दिक्कत आएगी। तो इसलिए आप बेटर होगा कि मेन कैमरा जो दिया गया है उसे आप डिसेबल मार दो, ताकि दूसरा कैमरा आपका अच्छे से काम कर सके। तो देख सकते हो ये दोबारा एक्टिव हो चुका है, तो ये चीज़ आप ध्यान में जरूर रखना। बाकी वॉल्यूम पैनल वगैरह तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे वर्किंग देखने को मिल ही जाती है। अब बात करते हैं थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की कि क्या कुछ हमें कैसे देखने को मिलता है। और यहाँ पे पिन करने के बाद आपको वॉलपेपर का ऑप्शन मिल जाता है, आइकन कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिलेगा, विजेट सपोर्ट मिलते हैं, जहाँ पे जो भी एप्लीकेशन आप डालोगे उसके विजेट्स यहाँ पे आपको नजर आएंगे। अनदर यहाँ पे लेआउट आप चेंज कर सकते हो, यहाँ पे इफेक्ट्स वगैरह में बदलाव ला सकते हो, और बाकी मोर में आपको इसके लॉन्चर की सेटिंग देखने को मिलती है। और ये हमारा वॉलपेपर, और इस प्लस पर टैप करोगे तो इसका जो विजेट सपोर्ट है ना, जैसे कि हमारा मी वाई का है, सेम उसी तरीके से आता है। और इतने सारे एप्लीकेशन के आपको विजेट सपोर्ट मिलते हैं, जैसे कि फ़ोन मैनेजर के अंदर ये सारे विजेट्स आपको मिल जाएंगे, बाकी फ़ोटो के अंदर ये आपको मिल जाएंगे, बाकी यहाँ पे क्लॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। तो ऐसे करके आप होम स्क्रीन पे अप्लाई कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे अप्लाई है जो कर रखा है। और ऊपर से नीचे स्वाइप करने के बाद आपका जो सेल्फ वाला फीचर्स है ना वो आ जाएगा। और ये हल्का मुझे कॉम्पैक्ट लग रहा है, जो कि पहले थोड़ा सही दिखाई देता था। तो आप मुझे बताना कि ये कुछ ऐसा ही था पिछले टाइम भी या इस बार थोड़ा सा आपको डिफरेंट दिखाई देता है। बाकी नोटिफिकेशन एरिया वगैरह आपका सही है, कंट्रोल सेंटर काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। यहीं पे म्यूजिक प्लेयर अटैच हो जाता है, जो कि आपको पता ही है। और जो भी एक्टिव ऐप रहेंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। एक्टिव रहेगा तभी ऑप्शन नज़र आता है, अगर ये एक्टिव नहीं रहेगा ना तो यहाँ पे ऑप्शन नज़र नहीं आएगा। जैसे कि आप देख सकते हो अब गायब हो चुका। तो ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखना। और रही बात परफॉर्मेंस टेस्टिंग रिजल्ट, तो उसके ऊपर हम स्विच करते हैं, ठीक है। तो ये है हमारा चार्जिंग टेस्ट, जो कि 35 मिनट में 68% जाता है, तो काफ़ी अच्छे तरीके से चार्जिंग काम कर रहा है। और पिछले टाइम एक बग था कि चार्जिंग पे डालने के बाद इंडिकेट नहीं करता था स्टेटस बार में कि चार्ज ले रहा है या नहीं, तो ये फिक्स हो चुका है, डोंट वरी। अनटू काफ़ी अच्छा रहता है, जो कि MIUI के काफ़ी हद तक क्लोज है, उससे ज़्यादा तो नहीं है लेकिन हाँ क्लोज में है। अनदर 100 पे डालने के बाद सीपीयू थ्रोटलिंग काफ़ी अच्छा रिजल्ट निकल के आता है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया, क्योंकि अक्सर कलर ओएस, OxygenOS और साथ साथ रियलमी ओएस के अंदर सीपीयू थ्रोटल ऑफिशियल रोम में बिल्कुल ही बेकार टाइप का रहता है, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छा आया है पोर्ट होने के वजह से। अनदर यहाँ पे आपको गीकबेंच देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी सही है, जहाँ पे हम कह सकते हैं कि सिंगल थोड़ा और बेटर हो सकता था, बट काफ़ी अच्छा है ये भी। फिर से मैंने यहाँ पे टेस्ट किया तो सेम रिजल्ट देखने को मिला। और यहाँ पे स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप की बात करें तो ये हमारा 36 और उसके बाद देखो यहाँ पे आता है 30। तो ये दिन का ही स्टैंड बाई टेस्टिंग है, जो कि भाई करीब 4 से 5 आवर्स का था, और उसी में यहाँ पे करीब करीब 6% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। तो स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप यहाँ पे देखने को मिलेगा। Mi 11X और POCO F3 डिवाइस के लिए जितने भी आजकल पोर्ट रोम आ रहे हैं ना, चाहे वो OxygenOS हो, कलर ओएस हो, सभी में बैटरी ड्रॉप मुझे ज़्यादा देखने को मिल रहा है। जबकि वहीं पर पोको F4 में कोई भी पोर्ट रोम आता है वहाँ पर बैटरी काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है, ड्रेन नहीं होता। लेकिन यहाँ पे है जो कि अभी तक फिक्स नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे आपको 90 एफपीएस मिल जाता है, तो आप गेमिंग करते हो तो आपको अच्छा खासा एडवांटेज मिलने वाला है, क्योंकि परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा मिलता है। और फोटो स्टोरेज भी यहाँ पे अनलिमिटेड है, तो ये भी दोनों चीज़ों का ख्याल रखा गया है। और यहाँ पे मैंने जीकेएम डाला था, उसका टेस्टिंग किया, अच्छे से काम कर रहा है, मुझे कोई भी दिक्कत यहाँ पे देखने को नहीं मिली। और ANX अगर आप यूज करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको रूट करना होगा, उसके बाद उसका मॉड्यूल डालना होगा, और उसका मैंने वीडियो दे रखा है, आप चेक कर लेना कि कैसे डाला जाता है, आपको पता लग जाएगा अगर आपने नहीं किया है तो। और साथ साथ डिवाइस आपका सर्टिफाइड नहीं रहेगा तो बैंकिंग के ऐप यूज करने में आपको दिक्कत आने वाली है, तो इस चीज़ का आप ध्यान जरूर रखना। और 11 का सपोर्ट आपको यहाँ पे जो मिल जाता है। तो रोम मुझे काफ़ी हद तक काफ़ी सही लगा, काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है और परफॉर्मेंस इस बार काफ़ी ज़्यादा बूस्टेड है। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी कमी लगी मुझे वो है इसका बैटरी ड्रॉप से रिलेटेड, जो कि स्टील देखने को मिलता है। रही बात इसे इंस्टॉल कैसे करना है आपके फ़ोन के अंदर, तो एक मैं इंस्टॉलेशन गाइड का वीडियो अटैच कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे आप वॉच करके इसे अपने फ़ोन के अंदर डाल सकते हो। अदरवाइज आपने पिछला जो प्रतीक की तरफ से पोर्ट किया गया था OxygenOS, उसका वीडियो देख रखा होगा, तो वही सेम मेथड यहाँ पे अप्लाई करना है। अदरवाइज लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, उसे आप चेकआउट कर लेना। So thanks for watching, bye bye.